हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? Tarot expert triple six पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक कैंडल वैक्स रीडिंग करने जा रहे हैं और मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपके पार्टनर के दिलो दिमाग में अभी क्या चल रहा है। या जिस वक्त भी आप ये रीडिंग देख रहे हैं Timeless है, आपसे मैच कर सकती है, ठीक है। चाहे आप छः महीने बाद देख रहे हैं, चाहे दो महीने बाद, चाहे अभी रिसेंट या एक दिन बाद, ठीक है। तो जब भी आप देखेंगे ये मैच हो सकती है आपसे, ठीक है। तो ये जो है Timeless reading है, candle wax reading intuitive reading होती है, ध्यान रखिएगा। तो हम देखने वाले हैं कि इन दिनों उनके मन में आपके, आपको लेकर क्या चल रहा है। चलिए देखते हैं आपको लेकर वो एक्चुअल में क्या सोच रहे हैं। तो गाइज़ अपने अपने पार्टनर का नाम ध्यान कीजिए, ठीक है। ओके, उनकी शक्ल को इमेजिन कीजिए, ठीक है, ताकि आपसे रीडिंग मैच करे। और मैच होती है तो यस, आपको क्लेम ज़रूर करना है, ठीक है। अपने पार्टनर का नाम बताना है, उनकी राशि बतानी है, ठीक है। हम और सब कुछ बताऊंगी मैं, चलिए देखते हैं क्या आता है आपके लिए। Okay guys, all right, universe angel divine guide कीजिएगा। सबसे पहले मैं चाहूँगी अपने इष्ट देव को याद कीजिए, फिर अपने पार्टनर का नाम दो तीन बार अच्छे से दोहराइए। देखिए आपके उनके बीच में बातें सही लग रही हैं मुझे, ठीक है। सबसे पहले स्टार साइन की बात करते हैं, एंजल डिवाइन गाइड कीजिएगा हमें। देखिए स्टार साइन मैं यहाँ पे कहूँ, सबसे पहले लिब्रा, पाइसिस, स्कॉर्पियो, एक्वेरियस, कुछ कुछ के लिए वर्गोज भी हो सकते हैं, ठीक है। वर्गोज बल्कि मुझे प्रोमिनेंट दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो इनकी फीलिंग्स क्या हैं, देखिए स्टार साइन पे मत जाइएगा, कुछ भी हो सकता है। इनकी एक्चुअली एनर्जीज़ में देखूँ, करंट एनर्जीज़ में मुझे यहाँ पे लग रहा है कि जैसे कहते हैं ना किसी दूरी को लेकर या आपसे जैसे कहते हैं ना तालमेल नहीं बैठा पा रहे हैं, बैलेंस नहीं कर पा रहे हैं किसी स्थिति को, ठीक है। तो कुछ मजबूरियाँ हैं जिसके कारण ही आपको थोड़ा सा अलग अलग फील हो रहा है। इनको जैसे कहते हैं ना कि वो स्पार्क ख़त्म हो गया है, फिर ये आपसे दूरियाँ बना के चल रहे हैं, ठीक है। ये चला कर भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि इनके कुछ ना कुछ सर्कमस्टांस ऐसे हैं जो कि आपसे दूर दूर जा रहे हैं। आप बेचैन हो, आपकी एनर्जीज़ मुझे बहुत ज़्यादा मतलब एनजाइटी में हो, आप सोच नहीं पा रहे हो, ठीक है, बात नहीं हो पा रही है। कई लोग नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन से गुजर रहे हैं, ठीक है, लेकिन ये नो कॉन्टैक्ट बहुत दिनों का मुझे यहाँ पे नहीं लग रहा, ठीक है। इनकी तरफ से कोई ना कोई सर्कमस्टांस ऐसे हैं जो इनको अलाउ नहीं करे, ठीक है। थर्ड पार्टी सिचुएशन मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है इनकी तरफ से, ठीक है। लेकिन आपसे जितना मैच करे उतना ही, क्योंकि इंट्यूटिव रीडिंग जो है सबके लिए है और जितना आपसे मैच करे। तो ऐसा लगता है इंसान चाहता तो बहुत कुछ है, लेकिन जैसे कहते हैं ना कि अभी इस राइट टाइम इनको नहीं लग रहा, ठीक है। इनके दिल में जैसे कहते हैं ना वही स्पार्क है, वही आपके लिए प्यार है, वही रेस्पेक्ट मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है। लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं जो कि आपसे मतलब बोल नहीं सकते, पर उसके बारे में कुछ कर भी नहीं सकते, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा आपको याद भी करते हैं, बहुत ज़्यादा मिस भी करते हैं। इनके एनर्जीज़ में ये लग रहा है कि अगर कहीं आप रास्ते में मिल जाओ तो यस, आपको ये बताएँ कि क्या चीज़ है, ठीक है। लेकिन हो सकता है कि ऐसा मौका भी आपको नहीं मिल रहा है, ठीक है। ये इंसान कहीं ना कहीं आपको रोज़ मिलते होंगे, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है, ठीक है। इनकी डेट ऑफ बर्थ में वन नाइनटीन, सॉरी नाइनटीन तो नहीं, नाइनटीन नंबर मुझे यहाँ पे नज़र आया तो यस, ये कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। सिक्स नंबर, एट नंबर, ठीक है, और यस ट्वेंटी फोर भी आपके लिए हो सकता है कुछ इंपॉर्टेंट, ठीक है। ये कुछ ना कुछ है नंबर जो मेरे को याद आ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा लगता है कि इंसान जो है कुछ ना कुछ जैसे आपसे बात करना चाहता है, कुछ खुल के बोलना चाहता है, लेकिन जैसे अपने आप को कंट्रोल करे हुए हैं, ठीक है। थर्ड पार्टी सिचुएशन के कारण या अदर कोई सर्कमस्टांस ऐसे हैं जिनके कारण, ठीक है। मुझे ऐसा लगता है कि इन दिनों इनकी एनर्जीज़ क्या है, ये बहुत ज़्यादा चीज़ों को सोच विचार कर रहे हैं, ठीक है। ये जहाँ जिस एनवायरनमेंट में है, क्या वो इनके लिए सही है। देखिए मैं मतलब ज़िंदगी तो सभी जीते हैं, लेकिन इनको ये लगता है कि इनके जीवन में कुछ चेंज करने की है, ठीक है। इनको ये बार बार लगता है कि कुछ चेंज करना ज़रूरी है। इनके जीवन में जो ये डिज़र्व करते हैं इनको हमेशा से वो नहीं मिला, लेकिन ये चाहते हैं कि जो इनके डिज़ायर्स है, जैसे कहते हैं ना कि बहुत दिन से कोई डिज़ायर है लेकिन पूरी नहीं हुआ करती, ठीक है। जब भी इन्होंने अपने लिए कुछ सोचा है वो डेफिनेटली वो चीज़ें वर्कआउट नहीं हुई, ठीक है। इन्होंने अपने आप को अकेला ही पाया, ठीक है। बहुत लोगों के बीच में भी खुश तो रह सकते हैं, हंस लेते हैं, लेकिन अंदर से कहा जाए तो बहुत खुश अंदर से नहीं है, ठीक है। इनकी पर्सनल लाइफ में ऐसा कुछ है जो कि वाकई में इनको डराता है, वाकई में इनको घबराता है, ठीक है। बहुत कुछ बहुत कुछ होते हुए भी इंसान जो है अंदर से खाली है, ठीक है। अगर इनसे कोई मतलब पूछे कि क्या आप अंदर से खुश हो, तो ये वाकई में उस बात का जवाब नहीं दे पाएंगे, ठीक है। शायद ऊपर से हंस के बोलते हैं हम्म, यानी कि उस बात का इनका इनके सामने जवाब नहीं है, लेकिन एक्चुअली इंसान अंदर से थोड़ा सा दर्द में है, अंदर से इनको लगता है कि लाइफ में वो सब नहीं मिला जो कि वाकई में इनको चाहिए था या ये डिज़र्व करते हैं, ठीक है। इस तरह की एनर्जी है। ये बहुत ज़्यादा मेहनती है, बहुत ज़्यादा जैसे कहते हैं ना वर्कोहॉलिक बने हुए हैं, क्योंकि इनको लगता है कि पर्सनल लाइफ में जब तक वो चीज़ें नहीं हो, जैसे कहते हैं ना शान शौकत तो है, लेकिन उसको जैसे कहते हैं ना सही मायने में जीने का लुत्फ़ नहीं है, ठीक है। इस तरह की एनर्जी इनकी है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंडिपेंडेंट, बहुत ज़्यादा समझदार, बहुत ज़्यादा वर्कोहॉलिक हैं, ठीक है। मेहनत से डरते नहीं हैं, लेकिन इनका जैसे कहते हैं ना कि इनका जो मेहनत वाला तरीका है वो दूसरे लेवल का है, ठीक है। आप कहें कि कोई हाथ से मेहनत कर रहा है तो ये नहीं कहूँगी, ठीक है। दिमाग से इनकी मेहनत ज़्यादा होती है, ठीक है। ये जैसे कहते हैं ना लग्जरी पसंद करते हैं और लग्जरी में रहना ही पसंद करते हैं, लेकिन जैसे कहते हैं ना जैसा भी माहौल है इनके इर्द गिर्द उसमें भी एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये कहीं ना कहीं चाहते तो यही कि जैसे कहते हैं ना एक लेवल आगे बढ़ जाएँ, चाहते तो यही हैं कि कुछ ना कुछ चेंज कर दें अपनी लाइफ से, ठीक है। लेकिन जैसे कहते हैं ना कि इनको अलाउ नहीं करता, इनका जो है जैसे कहते हैं ना माइंड अलाउ नहीं करता, ठीक है। दिमाग तो अलाउ नहीं करता, लेकिन जैसे दिल में जैसे कुछ बातें हैं जिनको ये सॉर्ट आउट नहीं कर पाते कभी, जिस जिसका जवाब इनके पास नहीं है, ठीक है। आप जब से मिलो उनके आपके लिए क्या एनर्जीज़ है, मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपके लिए एक अलग से एक दिल का एक कोना खाली है आपके लिए, ठीक है, जिसमें आपके लिए भरपूर प्यार है और भरपूर रेस्पेक्ट भी है, ठीक है। आप जैसे भी रहें इनकी ज़िंदगी में रहें, बस यही चाहते हैं, ठीक है। ऐसा लगता है कि इंसान जो है आपसे कोई भी कोई डिमांड नहीं करता, आपसे कुछ चाहता भी नहीं। हो सकता है कि आप डिमांड करते हो, लेकिन ये हो सकता है कि इनकी तरफ से नील बटा नील चांस है कि कोई डिमांड पूरी करते होंगे, ठीक है। लेकिन आप जैसे कहते ज़रूर हो कि यस मुझे ये चाहिए, ये चाहिए, लेकिन इनकी तरफ से जवाब ये आता है कि यस मैं करूँगा या करूँगी, ठीक है। मेल फीमेल कोई भी हो सकता है, तो जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, ठीक है। ऐसा लगता है कि इंसान जो है करना तो बहुत कुछ चाहता है आपके लिए, ठीक है, लेकिन कुछ ऐसा है जिससे कि ये वाकई में अपने आप को रोक लेता है, ठीक है। इनको लगता है कि आपके साथ कोई भविष्य नहीं है, ठीक है, सर्कमस्टांस जो भी है, लेकिन आपके साथ कुछ भी नहीं हो सकता। आपने भी शायद बोला इनको, ठीक है, लेकिन ऐसा लगता है कि दोनों जानते हुए भी ऐसा लगता है कि आप एक दूसरे को शायद भूलने की कोशिश कर चुके हैं, लेकिन भूल नहीं पाते हो, ठीक है। ऐसा इनको भी लगता है कि मैं चाहे कितना ही दूर चला जाऊँ, ये इंसान मेरी ज़िंदगी से, मेरे ख्यालों ख्यालों से, मेरे ख्वाबों से जा नहीं सकता, ठीक है। इनको जो असली खुशी मिलती है, या फिर जैसे कहते हैं ना दिल का चैन, इनके दिल के चैन हो, हो मेरे दिल के चैन, चैन आए मेरे दिल को तो वो दिल का चैन, दिल का सुकून आप हो। और ऐसा लगता है कि इनकी पर्सनल लाइफ में वो नहीं है, ठीक है। चाहे कितना ही पैसा हो, चाहे लग्जरी हो, ठीक है, लेकिन वो चीज़ नहीं है जो कि इनको वाकई में चाहिए थी। जो दिल का चैन जो होता है ना, किसी के एक के आने से, यानी कि लाइफ पार्टनर के आने से, मुझे ऐसा लगता है इनको पर्सनल लाइफ में ही एक्चुअली मतलब वो चीज़ें नहीं देखने को मिली जो वाकई में चाहते थे, ठीक है। मुझे ऐसा भी लगता है कि इनका पास्ट रह चुका है, किसी ने इनको धोखा दिया है, ठीक है, उससे और ज़्यादा परेशान है क्योंकि इनका पास्ट कभी भी अच्छा नहीं रह चुका, ठीक है। और जो धोखा खाया है उससे भी मतलब ये जैसे कहते हैं ना, लोग तो इनको जैसे चाहे कुछ भी बोलें, लेकिन इन पे जैसे लोग कम ही ट्रस्ट कर पाते हैं, ठीक है। ये अगर अगर अपने आप को बदलना भी नहीं चाहे चाहें तो लोग इन पे ट्रस्ट नहीं कर पाते। लेकिन जब से आप आए हो, मतलब एक अलग सी ज़िंदगी, अलग सी खुशी इनमें आई है, और ये खुशी जो है ये खोना नहीं चाहते किसी भी हालत पे, ठीक है। कई बार आप कह भी चुके हो उनको कि यस कुछ भी नहीं है रखा, ठीक है, मूव ऑन कर ला कर लेते हैं, या ऐसा कोई भी मतलब ऐसा कोई भी सिनेरियो आपने बोला होगा, लेकिन इनको समझ नहीं आता कि इस बात को कैसे एक्सप्लेन करें कि कुछ रिश्ता आपसे है जुड़ा जो भूले नहीं बुलाता, जो छोड़े नहीं छोड़ता, ठीक है। इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है। क्या लगते हो आप और क्या देता हूँ मैं, समझ में नहीं आता, ना समझ पाता हूँ, ठीक है, ना समझ पाती हूँ। एक अलग सा कनेक्शन आपसे फील करते हैं, ठीक है। और इस कनेक्शन में ऐसा लगता है कि जैसे कहते हैं ना, बिना कहे आप एक दूसरे के बारे बारे में काफ़ी कुछ जानते भी हैं और अंडरस्टैंड भी करते हैं, ठीक है। किसी की एक डिमांड किसी से नहीं है, लेकिन जैसे कहते हैं ना, किसी के दिमाग में चौबीस घंटे आप रहते हो और आपके दिमाग में कोई चौबीस घंटे रहता है, ठीक है? बहुत ही प्यारी एनर्जी है गाइस, ओके। आप जो है कहीं ना कहीं कुछ कहे बिना ही बहुत कुछ कह जाते हो, ठीक है? कई बार आप जो है शायद देख लेते हो, लेकिन जैसे कहते हैं ना कि एक एक गजब का आकर्षण मैं देख पा रही हूँ, ठीक है? जिसको जैसे कहते हैं ना कि किसी और में नहीं देखा जा सकता, ठीक है? आप दोनों की एनर्जी ऐसी लग रही है जिसमें एक ऐसा स्पार्क है जो कि शायद कभी ना इन्होंने फील नहीं किया हुआ, ठीक है? मुझे लगता है बहुत से लोग जैसे कहते हैं ना बहुत क्लोज भी आ चुके हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा लगता है कि ये जो है उस पल को एक एक जैसे कहते हैं ना एक एक बारीकी से मतलब अभी भी नहीं भूल पाए, ठीक है? और ये एक एक चीज़ रिमेंबर करते हैं, एक एक चीज़ आपकी याद है इनको, ठीक है? और बहुत अच्छे तरीके से उस मोमेंट को ये याद कर सकते हैं एंड कुछ भी नहीं भुला पाए इस इंसान ने, ठीक है? ये ये जो ये जो स्पार्क वाली बात है वो मुझे ऐसे लगता है कि ये कभी ख़त्म नहीं होगा, क्योंकि ऐसा कुछ है कि ये भुलाए नहीं भूल सकते, ठीक है? ये अट्रैक्शन तो है ही, लेकिन इसके अलावा इनके दिल में एक अजीब सा, अजब सी अजब सी एक जैसे कहते हैं ना कनेक्शन फील करते हैं। ये किसी और से इतना कनेक्टेड फील नहीं करते। शायद हो सकता है कि एक इंसान कम बोलता है, अपने आप को एक्सप्रेस कम करता है, ठीक है? ये कोई अथॉरिटिव है, लेकिन जो भी है ये इंसान काफ़ी अच्छे हैं दिल के, ठीक है? इनके दिमाग में कोई जैसे इनके दिल और दिमाग में किसी के लिए षड्यंत्र नहीं है, ठीक है? साफ दिल के इंसान, ठीक है? और ये जैसे करते हैं ना तो जैसे ये, ये कुछ प्लानिंग भी करते हैं किसी से, इस तरह का इन्होंने कभी किया है तो वो जैसे कहते हैं ना बिज़नेस मैटर को लेकर, ठीक है? ये कोई बिजनेसमैन लग रहे हैं या फिर कोई जैसे कहते हैं ना कोई कोई बहुत बड़ा काम करते होंगे, I don't know क्या है, लेकिन हाँ ऐसी कोई चीज़ है, ठीक है? तो इन्हें इस इंसान की एनर्जी ऐसी लग रही है कि ये जो है तड़प तड़प के एक दिन, मतलब इनके दिल से आ निकलती है कि बहुत ज़्यादा वैसा नहीं जैसे ये सॉन्ग है। <laughs> यस, ये आपको छोड़े नहीं छोड़ेंगे, ठीक है, चाहे कुछ भी हो, ठीक है, चाहे कुछ भी करना पड़े। लेकिन यहाँ पे तड़प तड़प वाला गाना मैंने इसलिए देखा है शायद कि यस ये जो इंसान है आपके लिए वाकई में क्रेविंग करता है अंदर से, ठीक है? यानी कि आप जो है कहीं ना कहीं इनको मिल जाओ या फिर किसी भी रूप में इनके साथ रहो या फिर आपसे मेल जोल रह बढ़ता रहे, ठीक है? इस तरह की एनर्जी मुझे यहाँ पे लग रही है। लगता है कि आपके साथ जैसे इनको भविष्य नहीं दिखता, आपको भी नहीं दिखता, लेकिन दिल है कि मानता नहीं। <laughs> कुछ करने को, कुछ पाने को जिद करता है, ठीक है? आपकी बोली, आपकी क्या बातें इनको अच्छी लगती है, चलिए मैं बताती हूँ, ठीक है? आपकी बहुत सारी बातें इनको अच्छी लगती है। सबसे पहला आपका बोलने का तरीका, ठीक है? आपका जो व्यवहार है, आपका किसी से बात करने का जो तरीका है, इनको बहुत अच्छा लगता है, ठीक है? इसके अलावा मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ कि आपका ड्रेसिंग सेंस, ठीक है? आप शायद हो सकता है कि बहुत ज़्यादा लेवल पर सुंदर नहीं हो, लेकिन ये जैसे कहते हैं ना आपकी बोलचाल, आपकी भाषा, आपका जो कनेक्शन जो आप किसी से जोड़ते हो एकदम से, ठीक है? एकदम से जैसे कि अजनबी से भी मिलोगे तो वो आपके प्रति बोले बिना नहीं रहेगा, ठीक है? आपकी बोली बहुत अच्छी है और आप कहीं ना कहीं जैसे कहते हैं ना जिससे बात करने के लिए इच्छा होती है, इस तरह के इंसान है, मतलब जैसे कहते हैं ना व्यवहारिक, ठीक है? यानी कि व्यवहार को निभाने वाले अच्छे इंसान हैं। तो ये ऐसी कैटेगरीज में आपकी बहुत सारी बातें इनको एक्चुअली बहुत अच्छी लगती है, ठीक है। जैसे मैंने कहा कि यस आपका ड्रेसिंग सेंस, आज जो भी पहनते हो इनको बहुत अच्छा लगता है। और यस आपकी, आपका आपका जैसे कहते हैं ना कि किसी से बोलना, जो भी मैंने बताया, आपका व्यवहार किसी से क्या है, आप बच्चों के साथ अलग हो और बच्चों के साथ, बड़ों के साथ अलग हो, और बिल्कुल ओल्ड एज में आप बिल्कुल अलग हो और लोगों के साथ, ठीक है। अजनबी के साथ भी आप जैसे बोलते हैं तो बहुत ही अच्छे तरीके से, ठीक है। इनका जो इनका जो जैसे कहते हैं ना अट्रैक्शन में आने का एक कारण यही है कि जैसे भी आप दिखते हैं लेकिन आपका जो ऑरा है वो इन पे इम्प्रेशन डाल जाता है, ठीक है। यानी कि आप शायद हो सकते हैं बहुत अच्छे गुड लुकिंग नहीं है, लेकिन ये ये जो चार्मिंग फेस है आपका, ठीक है, फीचर्स आपके बहुत अच्छे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पे लग रहा है। मेरे व्यूअर्स जो बता सकते हैं। और इनका जो है ये डेफिनेटली बहुत ज़्यादा गुड लुकिंग है, थोड़े से फेमस भी हैं अपनी लुक्स को लेके, ठीक है। और ये जैसे कहते हैं ना कि इनको लुकिंग वाइज तो बहुत लोग मिले, लेकिन जो सच्चा इंसान है वो आप में ही देखते हैं, ठीक है। आप में देखते हैं कि यस आप में कोई जैसे कहते हैं ना, जैसे कहते हैं ना बनावटीपन नहीं है, ठीक है। इस तरह से ये आपके लिए सोचते हैं, आपकी बहुत सारी चीज़ें एडमायर करते हैं। और आप जैसे इनको जो आपने जो अपने जीवन में जो ग्रोथ की है ना उससे भी इम्प्रेस्ड हैं, ठीक है। ये मुझे यहाँ पे मेन लगा, ठीक है। आपकी जो ग्रोथ है उसको लेकर भी सरप्राइज़ है कि ऐसा क्या है, ठीक है। लेकिन मैं ये जानती हूँ, मैं ये यहाँ पे देख पा रही हूँ कि ये जो ग्रोथ है इनके आने से ही हुई है, ठीक है। ऐसा कुछ आपको फील होता है, ठीक है। आप मुझे बता सकते हैं कि देखिए कुछ रिश्ते हैं, जैसे मैं कि हमेशा अपनी रीडिंग्स में बताती हूँ, कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जिनमें जिनका कोई नाम नहीं होता, लेकिन वो हमारे कार्मिक ही होते हैं, हमको लेसन देने के लिए आते हैं, आप तो समझते हैं, ठीक है। लेकिन ये कार्मिक कनेक्शन कई बार हमारी ग्रोथ के लिए, हीलिंग के लिए, कई बार ऐसा प्रोसेस होता है कि हम जो चीज़ चीज़ें जीवन में एक्सपीरियंस नहीं कर पाए वो एक्सपीरियंस हमको देने के लिए कुछ अजनबी के द्वारा होता है, ठीक है। तो ये कनेक्शन जो है कोई अजनबी हो चाहे जो भी हो उससे होता है। और ये जैसे कहते हैं ना जिसको एक्सप्रेस नहीं कर पाते, हम नहीं चाहते हैं ऐसे कनेक्शन में जाना, लेकिन जा जा लेते हैं या फिर अपने आप चले जाते हैं, ठीक है। कुछ भी मान लीजिए इसको, ठीक है, प्यार दीवाना, इस तरह की फीलिंग्स आती है जब, ठीक है। <laughs> तो ये ये जो कर्माज हैं ये कब तक आएंगे, सबके लिए अलग अलग होगा, ठीक है। ये कर्माज जो कार्मिक होते हैं वो कई कई के लिए बहुत ज़्यादा जैसे कहते हैं टॉक्सिक बन जाते हैं, कई के लिए बहुत थोड़े टाइम के लिए आते हैं, कई के लिए कुछ सीख के लिए आते हैं, कई के लिए, सबके लिए अलग अलग होगा गाइस, ठीक है। तो ऐसा मुझे यहाँ पे आपके कनेक्शन में लग रहा है, ठीक है। ओवरऑल इंसान अभी क्या सोच रहे हैं, ऐसे दोबारा कनेक्ट होने की सोच रहे हैं कि नेक्स्ट क्या करेंगे, आपसे बात डेफिनेटली होगी, ठीक है। डेफिनेटली मुझे ऐसा लग रहा है या दो या तीन दिन में मैक्सिमम आपके पास कॉल या मैसेज आ सकता है, ठीक है। ये जो भी है आपको बुला नहीं पाएंगे, इसलिए कॉल या मैसेज तो डेफिनेटली आएगा, ठीक है। बहुत सारे लोगों के लिए कल और बहुत सारे लोगों के लिए परसों ज़रूर आएगा, यानी कि कल की डेट, यानी कि मैं बता दूं तो आपके लिए सिक्स नंबर और फाइव नंबर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ध्यान से देखिएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपके लिए जैसे कहते हैं ना कि कुछ मुझे यहाँ पे कई लोगों के लिए, बहुत सबके लिए नहीं होगा, कई लोगों के यहाँ पे कोई गिफ्ट भी है, ठीक है। तो किसी का कोई बर्थडे आ रहा है या कुछ ना कुछ सेलिब्रेशन आपके साथ करने की इनकी इच्छा है, बट हो सकता है कि सेलिब्रेट नहीं कर पाएँ क्योंकि सर्कमस्टांस इनके ऐसे लग रहे हैं, लेकिन यस कॉल या मैसेज ज़रूर आएगा, आपके लिए कुछ गिफ्ट आ सकती है बहुत से लोगों के लिए, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही गाइज, ओके।
और मैं इसको रखने की कोशिश करती हूँ। लेट्स ट्राई. गाइस अगर आप फेसबुक ज्वाइन करते हैं या फेसबुक चलाते हैं, इंस्टाग्राम चलाते हैं, तो आप मुझे tarot tarot expert triple six के नाम से मेरी आईडी है, वहाँ पे जाके चेक कीजिए, ठीक है। मेरा पेज है पूनम शर्मा, मैं हूँ, ठीक है। आप मुझे वहाँ पे मेरी वीडियोस को लाइक कर सकते हैं, देख सकते हैं। और यस, आउच, थोड़ा सा वेट सेकेंड, वैक्स जो है मेल्ट होती है। और ओके गाइस, तो गाइस ये थी आज की रीडिंग। और चलते चलते कुछ मैसेजेस ज़रूर लूँगी, ये क्या कहना चाहते हैं इंसान, जिनका भी मैंने रीडिंग बताया आपको, ठीक है। तो इनके मैसेजेस ले लेते हैं ओवरऑल। यह सबसे पहला message, I always wait for your text, यानी कि ये जो है आपके इंतज़ार कर रहे हैं कोई ना कोई टेक्स्ट मैसेज का, ठीक है, हमेशा करते हैं। जग घूमिया तेरे जैसा ना कोई, जैसे कि मैंने आपको रीडिंग में बताया कि ये जैसे मतलब आप जैसा कोई कनेक्शन किसी और से फील ही नहीं करते, ठीक है। एक्सप्रेस योर इमोशंस, आपसे कहा जा रहा है कि आप अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करिए, ठीक है। चाहा तो बहुत ना चाहें तुझे, चाहत पे मगर कोई ज़ोर नहीं, ठीक है। नेक्स्ट हम देखेंगे और क्या है मैसेज इनका। I wish I could turn back the clock, यानी कि ये पुरानी कोई सिचुएशन है जिसको ये वापस लाना चाहते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था आप कभी बहुत क्लोज थे, तो ये ये उस सिचुएशन को वापस लाना चाहते हैं। I wish I could ignore you as you did, यानी कि कभी कभी आपने इनको इग्नोर किया या दूर चले गए, तो ये वाकई में ये करना चाहते हैं ऐसा, पर कर नहीं पाएंगे, मैं जानती हूँ, ठीक है। प्लीज़ प्लीज़ आ जाओ एक बार मेरी जान, यानी कि ये आपको देखना चाहते हैं, ठीक है, तो मिलना चाहते हैं आपसे। और देखते हैं, तुमको भगवान से मांगना चाहता हूँ। <laughs> गाइस क्या ही बात है, देखिए आपसे भगवान से प्रे हो रही है आपके लिए, ठीक है। तुम ज़िंदगी भर साथ निभाओगी ना, यस साथ रहोगी ना, ठीक है। तो आप इनके साथ रहोगी या नहीं रहोगी, या रहोगे या रहो, नहीं रहोगे, ये बताना पड़ेगा, ठीक है। Do not hide your feelings, अपनी फीलिंग्स को हाइड मत कीजिए, ठीक है। मैनिफेस्टेशन, तो कुछ ना कुछ ट्रिक्स तो अपनाते हैं, ये भी मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपको, ठीक है। एक और लेंगे। मैंने पूछा चांद से कि देखा है कहीं, यस, ये आपके लुक से नहीं बल्कि आपकी चार्मिंग फेस से मुझे ऐसा लगता है ज़्यादा अट्रैक्टिव है, ठीक है। आपकी जो एनर्जीज है उनसे उनसे अट्रैक्ट है, यानी कि ये ब्यूटीफुल तो होंगी शायद, हो सकता है आप बहुत अच्छे हो, ठीक है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा आपको मुझे ऐसा लगता है कि आपका जो ऑरा है या फिर आपकी जो पर्सनैलिटी है, ठीक है, उससे ज़्यादा अट्रैक्शन में, ठीक है। तो इनको यही लगता है कि खूबसूरत तो लोग बहुत होते हैं, लेकिन एक अट्रैक्शन वाली जो बात होती है ना, एक चार्मिंग फेस, ठीक है, वो मुझे आपके अंदर दिखाई दे रहा है। तो आप मुझे मेंशन करके बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में कि क्या ऐसी आ, क्या ऐसा स्पार्क है, क्या ऐसे कुछ है आप दोनों में <laughs> तो गाइज़ आज तक की रीडिंग में बस इतना ही। नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ, ठीक है? मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ठीक है? Thank you so much और जिन्होंने भी अब तक ही सब सब्सक्राइब कर दिया, ठीक है? मैं बहुत जल्द यूट्यूब पे लाइव आऊँगी, ठीक है? लेकिन यस मुझे फेसबुक पे फॉलो करना मत भूलिए, ठीक है? Tarot expert triple six पे वहाँ पे मेरी आईडी है, पूनम शर्मा के नाम से आईडी है और मेरे चैनल का नाम है Tarot expert triple six, ठीक है? तो बहुत जल्दी आप लाइव सेशन मेरा देखेंगे। फिफ्टी थाउजेंड कंप्लीट कर दीजिए गाइस जल्दी से, ठीक है? फिफ्टी के हो जाएंगे तो मैं डेली या फिर जैसे कहते हैं ना एक सेशन लूँगी मैं हर वीक, ठीक है? एक लाइव सेशन ज़रूर करा करूँगी आपके लिए, ठीक है? तो अभी तक के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट रीडिंग में ज़रूर मिलती हूँ। Thank you so much, bye bye.